सुप्रभात बच्चों, ये है आपकी हिंदी की कक्षा और मैं हूँ स्मृति मिस। और आज हिंदी की कक्षा में हम लोग सब्जियों का नाम पढ़ेंगे, ओके? आप लोग को इंग्लिश में सब्जियों का नाम तो आता ही है, तो आज हम लोग हिंदी में भी उन सब्जियों का नाम जानेंगे, ओके? तो चलिए शुरू करते हैं। इस सब्ज़ी को बोला जाता है भिंडी। भ हर्षिकार अनुस्वर ड दीर्घिकार भिंडी। भ हर्षिकार अनुस्वर ड दीर्घिकार भिंडी। इस सब्ज़ी को बोला जाता है गाजर। ग आकर ज र गाजर। ये हम लोग कच्चा भी खाते हैं, गाजर को हम लोग कच्चा भी खाते हैं, ओके? और पका के भी खाते हैं, जैसे सूप वगैरह में है ना, सब्ज़ी वगैरह, मैगी में, ये सब हम लोग डाल के खाते हैं, ओके? इस सब्ज़ी का नाम है प्याज। पय संयुक्त आकर ज प्याज। पय संयुक्त आकर ज प्याज। प्याज को भी हम कच्चा खाते हैं और ज़्यादातर सब्जियों में डाल के खाते हैं ना, और कच्चा भी खाते हैं। गर्मी में प्याज कच्चा खाने से लू का हवा नहीं लगता, लू नहीं लगता है, ओके? इस सब्ज़ी को बोला जाता है मटर। म ट र मटर। म ट र मटर। इस सब्ज़ी का नाम है फूल गोभी। फ दीर्घकार ल ग ओकर भ दीर्घिकार गोभी, फूल गोभी। फ दीर्घकार ल ग ओकर भ दीर्घिकार गोभी, फूल गोभी। ये सब्ज़ी ठंड के मौसम में पाया जाता है ज़्यादा, अधिकतर ठंड के मौसम में इसका उत्पादन ज़्यादा होता है, ओके? इस सब्ज़ी को बोला जाता है परवल। प र व ल परवल। प र व ल परवल। इस सब्ज़ी को बोला जाता है आलू। आ ल दीर्घकार आलू। आ ल दीर्घकार आलू। इस सब्ज़ी को बोला जाता है पत्ता गोभी। प तत्त संयुक्त आकर पत्ता ग ओकर भ दीर्घिकार गोभी, पत्ता गोभी। प तत्त संयुक्त आकर पत्ता ग ओकर भ दीर्घिकार गोभी, पत्ता गोभी। इस सब्ज़ी को बोला जाता है टमाटर। ट म आकर ट र टमाटर। ट म आकर ट र टमाटर। इस सब्ज़ी को बोला जाता है बैंगन। ब ऐकर अनुस्वर ग न बैंगन। ब ऐकर अनुस्वर ग न बैंगन। तो बच्चों, आज हम लोगों ने दस सब्जियों के नाम पढ़े, ओके? तो आप लोग इन सब्जियों के नाम को अच्छे से याद कीजिएगा, ठीक है? और अच्छे से लर्न कीजिए, एक एक उच्चारण, एक एक अक्षर इसका अच्छे से याद कीजिए, okay? Thank you and have a nice day.